जैसे वायू तक्वा को शांटकरते हैं जी क्या गोड़ा हमने तांडे के लोटे में रखा हुआ पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए ये तांडे के लोटे में रखा हुआ पानी पीने का नियम उनके लिए है जिनको बहुत तकलीफ है शरीर में ऐसी जिसके कारण अंदर के शरीर में तामर की मात्रा कम हो गए है उनके लिए यह है माने हमको ऐसी कोई बीमारी हो गए जिस बीमारी में तामर की मात्रा शरीर में तामा होता है शरीर में सोना भी होता है शरीर में चानी भी है शरीर में दोहा भी है ऐसे 18 तक कुछ हमारी शुर। और ये सब मिठ्थी से आए हैं। मिठ्थी से जो कुछ भी अन्द पैदा होता है उसमें ये सब होते हैं, हम उसे खाते हैं तो हमारे शरीर में आते हैं। ये जितने बाल जड़ने वाले मरीज हैं, जिनको ये शिकायत है कि हमारे बाल बहुत तूट रहे हैं, समझ लीजे शरीर में तामर तक्तो की कमी हो गई है। बहुत अच्छा होगा, बाल बहुत मजबूत हो जाएं। इसी तरह से आखों की रोशनी कम हो गई है, उसमें भी तामर तक्तो कम हो जाता है। उनके लिए बहुत अच्छा है कि तावे में रखा हुआ लोटे का पानी आपकी होगा। लेकिन एक चीज हमेशा याद रखिए। तावे के लोटे का पानी लगातार नहीं पी सकते। बीच-बीच में उसको रोगना पड़ता है। तीन महीने लगातार पी लिया, अब एक महीने छोड़ दीजे। फिर एक महीने छोड़ कर फिर तीन महीने पी लिजे। फिर एक महीने छोड़ दीजे। फिर तीन महीने पी लिजे। फिर एक महीने छोड़ दीजे। ऐसे करके चलेंगे तब ही उसके पढ़नाम अच्छे आएंगे। तो आप फिर उसके लिए परिखाना जाए।